नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं रजत देवगन। आज तो मल्टीपल ट्रिगर्स थे जो बाजार पर इंपैक्ट डाल सकते थे, लेकिन बाजार में बुल्स ने फिर से निचले स्तरों से की है वापसी और कहीं ना कहीं एक रेंज में फंस गए। ये बहुत बेहतर था। जो मैं मल्टीपल ट्रिगर्स की बात कर रहा हूं आप वो सुनिए। सबसे पहले तो अमेरिकन मार्केट्स पिछले सत्र में भले ही सपाट क्लोजिंग दिखा के गए हों, लेकिन दिसंबर महीने के निचले स्तर पर हैं। कच्चा तेल परेशान किए हुए है, पिछले कुछ दिनों में लगातार टूटा है, आज थोड़ा संभल गया, लेकिन जो ब्रेंट क्रूड है वो दिसंबर 2021 के स्तरों पर है। हमारे बाजार खुद निफ्टी पिछले सत्र में जो क्लोजिंग आई थी वो थी 18,550 की, बहुत ही क्रूशियल लेवल था। आरबीआई पॉलिसी के बाद डेंट तो पड़ा था, लेकिन 18,550 एक इंपॉर्टेंट लेवल जिस पे निफ्टी ने क्लोज करके गया था। ऊपर से आज वीकली एक्सपायरी थी, किसी भी डायरेक्शन में जा सकते थे, लेकिन निचले स्तरों से रिकवरी आ गई। सबसे बड़ा ट्रिगर जो था मार्केट के पास वो था गुजरात और हिमाचल चुनाव के नतीजे। बाजार ने उसको भी बचा लिया और आज जो कमाल कर गए वो थे बैंकिंग शेयर्स। निफ्टी बैंक ने फिर से रिकॉर्ड लगा दिया और आज बाजार को बैंकिंग का सहारा मिल गया। आज के दिन का जो ओपन था निफ्टी का 18,570 का था, लो लगा है 18,536, हाई लगा है 18,625 का और आज की जो क्लोजिंग है वो है 18,609। हमने फिर से वापसी की है, 18,609 के लेवल की क्लोजिंग है। अड़तालीस पॉइंट्स के गेंस के साथ निफ्टी ने क्लोज किया है, लेकिन दिन भर एक रेंज में फंसे रहे थे। ये अंत में जाते जाते मूव स्ट्रांग था और निफ्टी बैंक के बलबूते नया रिकॉर्ड हाई निफ्टी बैंक ने लगाया है 43,640, ऐतिहासिक लेवल छू लिया। आज क्लोजिंग हुई है 43,596 की, चार सौ अट्ठानवे पॉइंट्स के गेंस के साथ। तगड़े रिटर्न्स आज बैंकिंग stocks ने फिर से डिलीवर किए हैं। सेंसेक्स 160 अंकों के गेन के साथ हुआ है बंद। एडवांस डिक्लाइंस निफ्टी के 27 शेयर्स हरियाली दिखा रहे थे, 23 शेयर्स लाल निशान में थे, लेकिन जो चढ़ा वो था एक्सिस बैंक। आज लगभग पौने तीन परसेंट की चढ़ाई चढ़ गया, ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग मूव था। इंडसइंड बैंक ढाई परसेंट चढ़ा है, आयशर मोटर्स निचले स्तरों से पलटा और दो परसेंट चढ़ गया, एल एन टी लगभग दो परसेंट चढ़ा है और हिंडाल्को में डेढ़ परसेंट के रिटर्न बैठे। जो नहीं चले, जहां गिरावट थी वो था सन फार्मा, आज के सत्र में लगभग पौने चार परसेंट का क्रैक। डिविस लैब्स डेढ़ परसेंट टूटा है, पावर ग्रिड डेढ़ परसेंट टूटा, एच डी एफ सी लाइफ और TCS जैसे stocks आज दबाव बना रहे थे। एफ एन ओ गेनर्स में आज आपको पी एस यू बैंक दिखाई देगा, वो है बैंक ऑफ बड़ौदा। कमाल का एक्शन वन वे ट्रैक पे था, साढ़े छह परसेंट का मूव दे गया। इसके अलावा पी एन बी चार परसेंट उछला है, कोरोमंडल इंटरनेशनल ये स्टॉक लगभग पाँच परसेंट चढ़ा है, भारत फोर्ज चार परसेंट चढ़ा और एन एम डी सी में भी आज पोजीशन जो तेजी की साइड पे थी साढ़े तीन परसेंट चढ़ा। एफ एन ओ लूजर्स पे टॉप पे आएगा इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस, ऊपरी स्तरों पे थोड़ी मुनाफा वसूली हुई है, आज लगभग पौने चार परसेंट के आसपास टूटा है। सन फार्मा साढ़े तीन परसेंट टूटा, निफ्टी का ही top loser है ये तो। इसके अलावा एल टी आई माइंडट्री जब से लिस्ट हुआ है तब से लेकर अब तक लगातार फिसल पट्टी शुरू। ये मर्ज होकर बनी है कंपनी, एल टी आई और माइंडट्री के मर्जर के बाद नेट एंटिटी बनी है, लेकिन जब स्टॉक प्राइस हायर लेवल पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग दिखा रहा है। डिक्सन और ल्यूपिन ये कुछ ऐसे stocks थे जहां पर आज वायदा कारोबार पे नेगेटिव ट्रेड्स होते हुए नजर आए। लेकिन अगर आप तेजी ढूंढने जाएंगे तो आपको बैंक्स दिखेंगे, हरियाली हरियाली दिखेगी सरकारी बैंकिंग खेमे में।
ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेच हो गए हैं, लेकिन जो स्ट्रेच है, जो मोमेंटम में है, वो और तूल पकड़ रहा है, और तेज होते चले जा रहे हैं। तो ये थोड़े कॉशियस तो रहे इन स्तरों पर, लेकिन अभी तक trend टूटने का संकेत दिया ही नहीं है। सेंट्रल बैंक 15 परसेंट से ज़्यादा उछल गया है, पीएसबी 10 परसेंट चढ़ गया आज फिर से। इसके अलावा बैंक ऑफ India साढ़े आठ परसेंट उछला है, आईओबी साढ़े सात परसेंट उछला, यूको बैंक साढ़े सात परसेंट उछला, बैंक ऑफ बड़ौदा छः परसेंट, बैंक ऑफ महाराष्ट्र साढ़े चार परसेंट, पीएनबी साढ़े चार परसेंट, कैनरा बैंक और यूनियन बैंक स्ट्रॉन्ग रिटर्न्स दे चुके हैं हाल फिलहाल में और आज भी तेज थे। किसी ने नहीं सोचा था कि 2022 में इतनी तगड़ी खरीदारी सरकारी बैंकों में आएगी, लेकिन सरप्राइज कर गए हैं और सरप्राइज किया ही है तो लगातार वन वे ट्रैक पे इस समय तेज हैं। इन लेवल्स पे कॉशियस तो रहने वाली बात है, लेकिन हाँ टेक्निकल पैरामीटर्स पे अभी तक जो trend है वो इंटैक्ट। प्राइवेट बैंक्स का नंबर आया आज, फेडरल बैंक लगभग तीन परसेंट चढ़ा है, एक्सिस बैंक पौने तीन परसेंट चढ़ा है, इंडसइंड बैंक ढाई percent, Bandhan bank, ICICI bank में मूव तेज, तेजी की ओर था। मीडिया में आज लोअर लेवल से खरीदारी दिख रही थी नेटवर्क 18 और टीवी 18 ब्रॉडकास्ट में। इसके अलावा PVR, Sun TV, Inox Leisure जैसे stocks में हल्की हरियाली आती हुई नजर आई। मेटल stocks में भी लोअर लेवल से कुछ पुल बैक देखने को मिल रहे थे, जिसमें हिंडाल्को लीड कर रहा था डेढ़ percent, JSW steel, Tata steel, Hind zinc जैसे stocks एक्टिव थे। जो नहीं चले, जहां गिरावट थी वो था फार्मा, लगातार अंडर परफॉर्म कर रहा है और आज भी सन फार्मा सबसे ज़्यादा टूटा है, लगभग पौने चार परसेंट, ल्यूपिन दो परसेंट टूटा है, डेविस लैब्स, लॉरेस लैब्स और इप्का लैब्स जैसे stocks पे आज डेंट पड़ा। रियल्टी संभल नहीं पा रहे हैं ऊपरी लेवल्स पे और ऊपर से जब ब्याज दरें बढ़ी गई हैं India में, जब रेपो रेट हाइक कर दिया आरबीआई ने, तो उसके बाद होम लोन महंगा हो जाएगा, ऐसी अटकलें, और उसका सीधा इंपैक्ट रियल्टी stocks पे पड़ता हुआ नजर आ रहा है। शोभा तीन परसेंट टूटा है, IB real estate, Phoenix limited जैसे stocks डेढ़ परसेंट से पौने दो परसेंट टूटे हैं। सनटेक और प्रेस्टीज एस्टेट जैसे stocks में भी आज दबाव देखने को मिला। एक्शन, हम रोज यही बात करते हैं, जो एक्शन है वो है mid cap शेयर्स में। mid cap की रफ्तार तेज है large कैप्स के मुकाबले, अभी कैचअप हो रहा है और आज नंबर फिर से कुछ नए कंपनियों का निकल के आया है और वो नई कंपनियां फिर से आई हैं। वेंकीज तेरह परसेंट ऊपर, केईसी इंटरनेशनल दस परसेंट से ज़्यादा चढ़ गया है, केमप्लास्ट लगभग दस परसेंट चढ़ता हुआ नजर आया, एचसीसी नौ परसेंट के करीब चढ़ा, जेएनके बैंक साढ़े आठ परसेंट चढ़ा है, प्रिकोल साढ़े सात परसेंट चढ़ा है, Sagar cement, Godfrey Phillips, H I L limited, in stocks में एक्शन तेजी की ओर था, साढ़े छः परसेंट से सात परसेंट की चढ़ाई चढ़ गए हैं और जेके लक्ष्मी सीमेंट तो पूरे ही सीमेंट पैक को आउट परफॉर्म कर गया है और आज के दिन के रिटर्न बैठे हैं छः परसेंट के। प्राइमरी मार्केट में लिस्टिंग अच्छी हुई है आज, धर्मज क्रॉप गार्ड की आज लिस्टिंग हुई है और लिस्टिंग में अगर इशू प्राइस दो सौ सैंतीस से कंपेयर करो तो ओपन हुआ आज दो सौ छियासठ का, हाई लगा है 279 और क्लोजिंग हुई है 267 के लेवल की, यानी कि लगभग साढ़े बारह परसेंट के रिटर्न इशू प्राइस से कैलकुलेट करोगे तो बैठे हैं। तो निवेशकों के अच्छे पैसे बने जिनको भी अलॉटमेंट हुई थी, साढ़े बारह परसेंट के रिटर्न उनके लिए जनरेट किए हैं धर्मज क्रॉप के शेयर ने।
अब आगे क्या होगा? देखिए, कल आरबीआई पॉलिसी के बाद एकदम से एक नीजक रिएक्शन आया था, लेकिन आज निचले स्तरों से रिकवरी भी आती देखी हमने। तो कह सकते हैं आरबीआई पॉलिसी को तो बाजार ने बचा लिया, लेकिन अब सबसे बड़ा इवेंट क्या है बाजार के सामने, वो है यूएस फेड की पॉलिसी जो अगले हफ्ते आनी है। बहुत बड़ा इवेंट है, अमेरिकन मार्केट पर तो असर डालेगा, लेकिन एशियन मार्केट पर भी असर डालेगा। वैसे तो महंगाई के आंकड़े भी आने हैं, लेकिन जो क्लोजली ट्रैक हो रहा है वो है यूएस फेड की पॉलिसी। देखते हैं वहां पर ब्याज दरों को लेकर क्या अनाउंसमेंट आती है। किसी का भी गेस हो सकता है, लेकिन बहुत बड़ा इवेंट है कि ब्याज दरें यहाँ से बढ़ेंगी तो कितने क्वांटम से बढ़ेंगी। फिलहाल बाजार उसको बचाने की कोशिश करेगा। हमारे बाजार में कंडीशन कैसी है, हम एक रेंज में फंसते नजर आ रहे हैं। फिलहाल बुल्स और बियर्स के बीच में तगड़ी टक्कर है, साफ पता लग रहा है। ये option राइटर्स की मार्केट है, यानी कि ऑप्शंस बेचने वाले ऐसे मार्केट में बहुत अग्रेसिव हो जाते हैं। किन लेवल्स पे अग्रेसिव हैं? निफ्टी पे नीचे 18,500, 18,550 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, वहीं पर ही आज टकराए थे, वहीं से ही एकदम से पलट गए। ऊपर भी जाते हैं तो हायर साइड पे फिर से एक रेजिस्टेंस दिखाई देता है, 18,700, 18,730 का एक रेजिस्टेंस जोन नजर आता है। तो है तो रेंज नैरो, लेकिन अभी ये हकीकत है कि बाजार हो सकता है कि थोड़ा समय, थोड़ा ठहराव इस समय महसूस करे, एक रेंज में फंसे। ऊपर से इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स को देखना होगा, कच्चे तेल के बिहेवियर को देखना होगा। बहुत ज़्यादा करेक्शन ऑलरेडी हो चुकी है। देखते हैं क्रूड oil के प्राइसेस यहाँ पर कैसे बिहेव करते हैं। हमारे बाजार बच गए। आज बहुत बड़ा खतरा था कि इंपॉर्टेंट लेवल्स को ना कहीं ब्रीच कर जाए। आज जो रेस्क्यू करने आए, बचाने आए बाजार को, वो थे बैंक्स। निफ्टी बैंक चल पड़ा, रिकॉर्ड लेवल्स पे पहुंच गया और उसके बलबूते बच गए। देखते हैं कि यहाँ से अब और क्या डेवलपमेंट होती है, लेकिन हाँ ये बात सही है, बैंकिंग stocks का इस समय जोर ज़्यादा है और mid cap, small cap stocks इस समय आउट परफॉर्म कर रहे हैं। तो हमारे मार्केट्स रिलेटिवली अभी भी बेहतर स्थिति में है, एक रेंज में फंसेंगे। नीचे 18,500, 18,550 का एक सपोर्ट जोन अभी भी इंडियन मार्केट्स पे इंटैक्ट है।